So hey guys friend, welcome back to my channel. So guys, जैसे कि आपको पता ही कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां जो अपने स्मार्टफोन ला रही हैं वो बड़ी बैटरी के साथ में ला रही हैं और साथ में उन पर आपको ज़रूरी से ज़रूरी Fast charger का सपोर्ट जरूर देती हैं और आउट ऑफ the box आपको Fast charger भी प्रोवाइड कराती हैं। तो जो आपको मिड रेंज के स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं तो उन पर तो आपको नॉर्मल चार्जर ही देखने को मिलते हैं एटीन वाट या फिर आपको फिफ्टीन वाट, तो उन पर भी आपको Fast charger का सपोर्ट देखने को मिलता है। बट आपको जो अच्छे स्मार्टफोन्स देखने को मिलते हैं मार्केट पर, उन पर आपको थर्टीन वाट या फिफ्टीन वाट का वो फोर पॉइंट जीरो का Fast charger का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। ओप्पो की बात कर लें या फिर वीवो की बात कर लें तो इन पर भी आपको अच्छी खासी Fast charger का सपोर्ट देखने को मिलते हैं और रियलमी रेडमी पर भी आपको अच्छी खासी Fast charger का सपोर्ट देखने को मिलते हैं। बट आपके मन पर कभी ना कभी कंफ्यूजन आ जाता है कि जो हम Fast charger से बैटरी को अपनी चार्ज करते हैं तो हमारी बैटरी का बैकअप है जो जल्दी से कम हो जाएगा और हमारी बैटरी इन Fast charger के सपोर्ट करने से जल्दी से डेड हो जाएंगी। सो आज की इस वीडियो में हम आपका कंफ्यूजन दूर करने वाले हैं कि आपकी बैटरी जल्दी खराब हो जाएगी Fast charger के चलने से, मतलब Fast charger अगर आप यूज करते हैं तो आपकी बैटरी क्या जल्दी खराब हो जाएगी या फिर आपको Fast charger का सपोर्ट अच्छे के लिए दिया जाता है। सो वीडियो में बने रहिए एंड तक, आपके सभी कंफ्यूजन दूर होंगे आज की इस वीडियो में। सो वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, सो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time. So guys, जैसे कि आपको पता ही है कि हर किसी कंपनी के फोन्स पर आपको Fast charger का सपोर्ट जरूर देखने को मिलता है, वो चाहे एटीन वाट का हो या फिर आपको एटीन वाट का या फिफ्टीन वाट का या फिर आपको थर्टीन वाट का Fast charger का देखने को मिले सपोर्ट। ज्यादा से ज्यादा कंपनी आपको ज्यादा से ज्यादा स्मार्टफोन पर Fast charger का सपोर्ट देने की कोशिश करती है। बट ये आप तो सोचते होंगे कि Fast charger से हमारा बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम होता है। बहुत ही लोगों के मन पर कंफ्यूजन रहता है कि हमारा Fast charger से यूज करने से हमारा बैटरी बैकअप कम हो जाएगा और बैटरी जल्दी से खराब होती है, इसलिए Fast charger का सपोर्ट देते हैं क्योंकि जब हम बैटरी को अपनी चार्ज करेंगे तो जल्दी बैटरी खराब होगी और हमारा मोबाइल भी जल्दी खराब होगा, तो कंपनी की थोड़ा सा मार्केटिंग ज़्यादा बढ़ेगी और परचेस आदमी ज़्यादा करेगा। बट ऐसा आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। जो आपको Fast charger का सपोर्ट देखने को मिलते हैं वो आप ही के हेल्पफुल के लिए मिलते हैं और कंपनी थोड़ा सा कॉस्ट ज़्यादा लगाकर आपको Fast charger प्रोवाइड कराती हैं। जैसे कि आपको हर कंपनियों पर Fast charger का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, जो कि आपको लो प्राइसिंग में फोन्स देखने को मिलते हैं उन पर आपको Fast charger का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। बट ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी आपको अच्छी प्राइसिंग में और अच्छा Fast charger का सपोर्ट आपको प्रोवाइड करा देती है। तो Fast charger का सपोर्ट इसलिए प्रोवाइड कराया जाता है कि आपका टाइम बच सके और आपकी बैटरी जल्दी से जल्दी चार्ज की जा सके। बट आप ये सोच लेते हैं कि हमारे बैटरी बैकअप कम हो जाते हैं, बट सभी लोग नहीं सोचते, बट कोई कोई लोग सोच लेते हैं कि हमारा बैटरी बैकअप जल्दी से कम हो जाएगा। तो जो बैटरी की कैपेबिलिटी होती है वो Fast charger के सपोर्ट के लिए बनाई जाती है। मतलब जो बैटरी को जब बनाया जाता है तो उस पर जो कैपेबिलिटी दी जाती है, प्लेटें लगाई जाती हैं चार्जिंग की, तो थोड़ा सा Fast charger के लिए ये लगाई जाती है। एटीन वाट का अगर फोन पर आपको चार्जर देखने को मिलता है तो अठारह वाट की कैपेबिलिटी के साथ में वो बैटरी पर आपको चार्जिंग प्लेटें देखने को मिलती हैं, तो जिससे आपकी बैटरी का बैकअप कभी कम नहीं होता। मतलब आप अगर अठारह वाट के Fast charger का सपोर्ट है आपके बैटरी पर, उससे भी ज़्यादा आप अठारह मतलब अठारह वाट का है और आप तेरह वाट का यूज कर रहे हैं उस फोन पर, तो आपका बैटरी जल्दी खराब हो सकती है। अगर आप अठारह वाट का सपोर्ट है तो आप अठारह वाट से ही चार्ज कर रहे हैं तो आपके बैटरी को कोई भी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि बैटरी में कैपेबिलिटी बनाई जाती है ज़्यादा Fast charger के सपोर्ट के लिए। अठारह वाट का है तो अठारह वाट की सपोर्ट के लिए आपको बैटरी बनाई जाएगी। तो आप अठारह वाट के चार्जर से चार्ज करते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। उसी के हिसाब से बनाई जाती है बैटरी। जब कंपनी अपने डेवलप करती है बैटरी तो उसी हिसाब से अपने बैटरी को बनाती है, तो उसी हिसाब से आपको Fast charger की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराती है। और हम बात करें पचास वाट के चार्जर से, तो पचास वाट का ही भी इसी तरह से बनाया जाता है। मतलब आपकी बैटरी अगर पचास वाट के Fast charger को सपोर्ट करती है तो पचास वाट का Fast charger आपको कंपनी प्रोवाइड कराएगी। बट अगर पचास वाट का नहीं करती तो आपको पचास वाट का चार्जर आपको प्रोवाइड नहीं कराएगी कंपनी। और आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है जिन फोन्स पर, उन पर भी आपको अच्छी खासी चार्जिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। यही मेन रीजन होता है कि इस जिस फोन पर आपको अच्छी कैपेबिलिटी के साथ में बैटरी देखने को मिलती है, Fast charger का सपोर्ट करती है बैटरी, तो उसी फोन पर आपको Fast charger का सपोर्ट देखने को मिलता है। बट आपको Fast charger से कोई भी परेशानी नहीं आती। बट अगर आप ओवर चार्जिंग के लिए यूज कर रहे हैं, जैसे कि आप अपने चार्जिंग में लगाए हैं मोबाइल और आप यूज कर रहे हैं बड़ी आसानी से, तो आपका थोड़ी सी बैटरी बैकअप कम हो सकता है और मोबाइल भी ब्लास्ट हो सकता है, क्योंकि आपके Fast charger जो होते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा पावर के होते हैं और साथ में अगर आप उन चार्जर को लगा के अपना मोबाइल यूज करते हैं तो थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है। कभी कभी फ़ोन्स काफ़ी ब्लास्ट भी हो जाते हैं और कभी कभी बैटरी बैकअप भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, क्योंकि उन चार्जर का पावर होता है वो ज़्यादा ही कुछ हाई होता है। तो इसीलिए आपकी बैटरी ख़राब होती है। और मेन रीज़न होता है बैटरी का ख़राब होने का कि आपके फ़ोन्स पर अगर अठारह वाट का Fast charger का सपोर्ट है और आप लगाएं बीस वाट का Fast charger या फिर आपको और भी ज़्यादा Fast charger का सपोर्ट लगाएं उस फ़ोन पर, तो आपकी बैटरी ख़राब हो सकती है, क्योंकि उस बैटरी की कैपेबिलिटी है जो वो अठारह वाट के चार्जर को सपोर्ट करती है और आप तीस वाट का Fast charger का सपोर्ट लगाएं उस पर तो आपकी बैटरी थोड़ा सा ख़राब हो सकती है। तो इस कंफ्यूजन को आप दूर कर लीजिए कि अगर आपके फ़ोन पर Fast charger का सपोर्ट है अठारह वाट का तो आप अठारह वाट का ही चार्जर यूज करेंगे तो आपको बैटरी कभी नहीं खराब होगी। अगर आपकी बैटरी पर अठारह वाट का सपोर्ट है और आप तेरह वाट का चार्जर यूज करते हैं तो आपके बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम हो सकता है। तो ये बात होती है। तो ऐसा कुछ नहीं होता कि आपके फ़ोन पर अगर Fast charger का सपोर्ट है तो आपकी बैटरी बैकअप जल्दी कम हो जाती है। तो बैटरी बैकअप जो आपकी बैटरी दी जाती है कंपनियों की तरफ से, वो आपकी उस बैटरी की कैपेबिलिटी होती है Fast charger के सपोर्ट के लिए। तो गाइस अगर उससे भी ज़्यादा आप ओवर Fast charger का सपोर्ट यूज करते हैं तो आपकी बैटरी बैकअप कम हो सकती है। बट अगर कंपनी की तरफ से आपको चार्जर देखने को मिलता है तो आप वही यूज करते हैं तो आपकी बैटरी कभी नहीं खराब होगी। बट अगर आप Fast charger का यूज करते हैं तो आपकी बैटरी पचानवे या फिर आप सत्तानवे तक चार्ज ही करिए, हंड्रेड परसेंट कभी ना चार्ज करिए, तो आपका बैटरी बैकअप कभी कम नहीं होगा। सो गाइस वीडियो में कुछ इतना ही बताना था। सो वीडियो पसंद आते हैं वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर जरूर करना। चैनल पर न्यू आते तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। Thanks for.